डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक से डाउनलोड करें माइलेवन सर्कल गाएप और पाएं पंद्रा सो का बोनस साथ ही पहले डिपोजिट पर पाएं 20 पीस दी एक्स्ट्रा कैश बैक नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं न्यूस 24 स्पोर्ट्स आपके साथ मैं हूँ अपूर मिश्डा हम आपको बताने जा रहे हैं विराट कोहली के नए ब्रमहस्त के बारे में वो ब्रमहस्त जिसने विराट कोहली को आईपिल 2021 का दूसरा मैच जिता दिया इस मैच में 16 ओवर तक जब हैदराबाद की पारी चल रही थी ये पूरा मैच हैदराबाद के पक्ष में नजर आ रहा था लेकिन 17 ओवर में विराट कोहली ने एक चाल चली और अपने उस ब्रमहस्त को गेंद सौपी जिसके बारे में आज से पहले शायद ही आपने कभी नाम है शाहबाद एहमर इस कमाल के गेंदबाद ने कमाल का ओवर निकाला उस ओवर में तीन तीन विकेट लिए जॉनी बेरस्टो को आउट किया सेट मनीश पांडे को आउट किया और उसके बार लंबे लंबे चखके लगाने वाले अब्दुल समद को आउट किया और एक ये मैच 6 रनों से जीद गई जहां एक वक्त ऐसा लग रहा था कि मैच तो 18 या 19 ओवर में खतम हो जाएगा उस मैच को आर्सी बी के पक्ष में डाल दिया 6 रनों से आर्सी बी जीद गई किसकी वज़ह से जीती शाहबाद एहमद की वज़ह से तो यही शाहबाद एहमद व खिलाडी के बारे में कि आखरकाद ये खिलाडी आया कहां से इतना शानदार खिलाडी था तो इससे पहले इसका नाम हमने क्यों नहीं सुना कहां से खिलता है किस राज जिससे आता है किस गाउं से आता है सब कुछ अपने इस वीडियो में मैं आपको एक एक करके बताने जा हां हूँ मैं आपको मिलवाता हूँ विराट कोली के नए ब्रह्मास्तर से सबसे पहले मैं आपको उसके बारे में ये बता दू कि ये जो खिलाडी है ये मेवात का रहने वाला है और इसने हाल ही में एक इंटरव्यू दिया था जिसमें अपने क्रिकेट करियर से जुड़े हुए कई सारे राज इस खिलाडी ने खोले थे क्या कुछ कहा था वो मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ दरसर हाली में शाबाज ने इंटर्व्यू दिया था जिसमें उन्होंने बताया कि मेरे पिता और अंकल शुरुआत में क्रिकेट का मुझे अभ्यास कराते थे और धीरे धीरे मेरा ये शौक बढ़ता चला गया मैं जिस जगह से आता हूँ मेवात वो एक बहुत छोटी सी जगह है वहाँ से तो आज तक किसी ने एक रणजी मैश तक नहीं खेला वहाँ से किसी खिलाडी का आई पिल में खेला पूरे जिले के लिए गर्व की बात है शाबाज के मताबिक जब उन्होंने पहली बार क्रिकेट खेलने के लिए मैदान पर कदम बढ़ाए थे तो मैदान जहां पर वो अकैडमी थी उनकी वहाँ पर उन्हें घुसने भी नहीं दिया गया था लेकिन फिर वहाँ से ग्राउंड के मालिक और कोच जब वहाँ पर खेल रहे थे शाबाज वहाँ पर गए उनके साथ खेलना शुरू किया उसके बाद उनकी स्पिन गेंदबाजी उन्होंने देखी और आज शाबाज एमद आपके सामने है कि उन्होंने क्या कुछ कर दिखाया है वर्ल्ड क्रिकेट में आईपियल में उन्होंने अपना नाम कैसे कमा लिया है अब यहां तक की जरनी यह तो थी शाबाज एमद की हाली के इंटर्वियू की बाद जब उन्होंने बताया कि मैं मेवात एक बहुत छोटे से जिले से आता हूं जहां से किसी एक भी खिलाडी ने रड़जी ट्रोफी तक नहीं खेली है मैं वहां से निकल कर IPL तक खेलाओ लेकिन आपको यह जानकर बड़ी हैरानी होगी कि हर्याना की तीम से घरलू क्रिकेट नहीं खेलते हैं शाबाज एमद बलकी बंगाल से खेलते हैं तो यह बंगाल तक की कहानी क्या है वो अब जानी है अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कहां पैदा हुए कैसे पले बढ़े फिर क्रिकेट में उन्होंने क्या कुछ किया जरा गौर से देखिए तो आपको बताते हैं शाबाज हर्याना के मेवाज जले के रहने वाले हैं उनके पता एहमद जान हर्याना में SDM के रीडर हैं एहमद जान बताते हैं कि जाब और बच्चों की पढ़ाई के लिए गाउं छोड़कर वो हतीन में रहने लगे थे वो चाहते थे कि शाबाज इंजीनियर बने लेकिन बेटे को क्रिकेट का शौक था और उसने खेल में करियर बनाने का फैस्टा किया था एहमद जान के पिता भी क्रिकेट खेलते थे शाबाज को भी अपने दादा की तरह क्रिकेट खेलना पसंद था लेकिन उनका गाउं मेवाद जिले में एजुकेशन की वज़़ा से जाना जाता था गाउं में कई इंजीनियर और डॉक्टर भी हैं तो पिता चाहते थे कि शाबाज इंजीनियर बने इसलिए बारभी के बाद उनका एड्मिशन फरीदाबाद इस्तित्मानव रचना युनिवरसिटी में सिविल इंजीनिरिंग में करा दिया गया क्लास बंक कर जाते थे क्रिकेट खेलने जिहां एमद जान कहते हैं कि मुझे नहीं पता था कि फरीदाबाद में बेटे का मन इंजीनिरिंग की पढ़ाई में नहीं लग रहा था शाबाज क्रिकेट खेलने के लिए क्लास बंग कर रहे थे इसकी जानकारी तब मिरी जब यूनिवर्सिटी की ओर से मैसेज गया कि शाबाज क्लास नहीं कर रहा तब मैंने शाबाज से कहा कि वो पढ़ाई या क्रिकेट में किसी एक को चुने लेकिन जो भी चुने उस पर फोकस करें तब शाहबाज ने क्रिकेट को चुना और उसी पर फोकस करने की ठाल ली जिसके बाद वो बंगाल गए और उसके आगे की कहानी तो आपको बताई है कि आज वो कितने बड़े क्रिकेटर हैं हर्याना में उनको चैन की उमीद जब कम दिख रही थी तो फिर हर्याना को छोड़ कर वो बंगाल की तरफ चले गए बंगाल में शांदार खेल से उन्होंने बंगाल की टीम में अपनी जगा बनाई फिर 2018 में हैदराबाद की टीम के खिलाफ पहला प्रथम श्रेणी मैच खेला कुल उन्होंने अभी तक 13 फस्ट क्लास मैच खेले हैं जिसमें 32.88 की ओसत से 569 रन बनाए हैं 37 37 विकेट भी चटकाए हैं वही 21 लिस्ट ए मैचों में उनके नाम 49.54 की ओसत से 435 रन दर्ज हैं और 18 विकेट भी हैं वही 25 टी 20 मुखाबलों में 95 रन और 24 विकेट भी दर्ज हैं आईपिल 2020 के आॉक्शन में आर्सी बी ने उन्हें 20 लाक के बेस प्राइस पर खरीदा था जिसके बाद उन्हें उस आईपिल में सिर्फ दो ही मैच खेलने का मौखा मिला उन्होंने उस दो मैचों में दो विकेट लिये जिसके बाद इस आईपिल में उन्होंने अपना असली नाम कमाया जब संद आईजर सहदराबाद के खिलाफ एक ही ओवर में तीन विकेट लेक कैसी लगी शाबाज अहमत के बारे में यह स्टोरी बताईएगा वीडियो को लाइक कीजेगा शेर कीजेगा चैनल को सब्सकाइब कीजेगा बहुत बहुत शुक्रिया अब क्रिकेट की कोई भी ख़वर मिस ना करें चाहे स्पोर्ट की ब्रेकिंग न्यूज हो या क्रिकेट का कोई अपडेट प्लेयर्स की मस्ती हो या हो मैदान का लाइव अक्शन हर विडियो मिलेगा न्यूज 24 स्पोर्ट पर हम कॉंट्रोवर्सी भी मिस नहीं करते तो दिए हमारे साथ और देखते रहिए न्यूज 24 स्पोर्ट